लेडी डॉन मेडम मिंच अनुरादा चोधरी शादी करने जा रही है जी हाँ और उनकी शादी हो रही है कुख्याद गैंक्स्तर चार राज्यों का संदीप उर्फ काला जठेडी से अब तक अनुरादा चोधरी का करीबन 15 साल का सफर जरायाम करा है गन करा है सलाखों करा है लेकिन अब वो शादी के बंदन में बनने जा रही है और एक नई जिंदिगी की शुरुबात करने जा रही है हमारे सहाद बात करने के लिए न्यूज 18 इंडिया पर अनुरादा होई है अब आप किसी घर की बहू बनने जा रही है एक गैंग्स्टर के घर की और शादी करने जा रही है पहली प्रतिक्रिया मैं खुश हूँ और सबसे बड़ी बात तो यह है कि दीपक वासन साब की कोट ने हमें परमिशन दी है एक क्रिमिनल का एक प्रॉसेज होता है र फिर इस तरीकी के आदेश देना बहुत चैलेंजिंग काम होता है उन्होंने हमें अलाव किया तो मैं काफी खुश हूँ और मुझे लगता है कि हमारे बाद में और लोगों को भी परमिशन मिलेगी और और लोग भी क्राइम से वापस में लोटेंगे संदीप उर्फ काला जठेडी की कितने साल बाद अपने घर बापसी हो रही है जठेडी गाउं में सोला साथ शायद सोला या पंदा साल बाद परिवार के लिए जाहिर तोर पर एक खुशी का मौका है चाहे उनका बेटा जेल में रहा इतने साल तक और अभी भी जेल ही जाएगा शादी के बाद क्या कहना चाहेंगे उनकी माँ खास तोर से बहुत खुश है क्योंकि उनकी इच्छा थी कि उनका बेटा दोबारा वापस उनके पास में आई ये सब चीजे छोड़ के उसका घर बसे और वो इच्छा पूरी होने जारी है तो मुझे लगता है कि ग्रह प्रवेश के साथ में थोड़ी बहुत इ संदीब करने की कोशिच करेंगे जितने मुकद में चल रहे हैं वो जब खतम हो जाएंगे या सजा हो जाएगे उनको छोड़ चुके हैं उन पर इंक्वारी होती है तो पदा चलता है कि वो सिर्फ एलिगेशन है फाक्ट कुछ भी नहीं है तो संदीब इन सब चीजों से द चार राज्यों के वांटेड रहे हैं बाद में उन्हें गिरपतार किया गया उन पर बहुत सारे मुकदमे चल रहे हैं आपकी शादी पर गैंगवार का शाया भी मंडरा रहा है ऐसे भी एजनसी के सूत्रें बहुत सारी पुलिस वहाँ पर होगी क्या आपको डर लग रहा ह अर अब जाच्छ कर रहे हैं और देडर जैसा कुछ नहीं है डली टीपार्टमेंट और हरा न पुलिस प्लिस दिपार्टमेंट ने और भी छेर睡 सेल है क्राइम ब्रांच है और इस तरी के डीड़े है और मुझे लगा कि मुझे लग रहा है और वाका में फैक्ट भी एक ह वो सपोर्ट कर रहे हैं और वो भी चाहते हैं कि हम लोग दोबारा वापस इस दुनिया से निकल के फैमेली और समाज में लोटें और इसके लिए वो हमारी सेफटी के बहुत अच्छे से बन्दोबस कर रहे हैं तो डर जैसी कोई चीज नहीं किस तरह के आपको लग रहा है आ आपके भी बहुत सारे दुश्मन हैं और यह मौक ऐसे ही मौकी की तलाज करते हैं पहली बात तो यह गलत है कि संदीप ने कोई खून बाहा है वह एलिगेशन है अभी तक कोई प्रूव नहीं वा जी और दूसरी चीज नहीं ऐसा कुछ नहीं है सिक्योर्टी रिलेटेड ज छादी के कार्ड आपके छप उए हैं कितने आपको लग लग रहा है कितने It's abed आप के में आ रहा है और आप लोग ने जैसे हमने देखा आपके घरробी CCTV कैमरा लगा यई पूरी चप्पे-चप्पे आप लोग नजर रखते हैं क्यों कि शादी का समय है यह का रही बाद CCTV कैमरा कि तो जो गार्डन है वहाँ पर काफी सारे हीडं CCTV कैम्रे भी लगाए हैं डिपार्टमेंट ने भी लगाए हैं और हमने भी लगाए हैं तो सिक्यूर्टी बैस्ट मुझे नहीं लगता कि जो बैस्ट अगर इन सब चीजों को डील कर रहे हैं तो कोई कुछ कर सकता है अनुराधा दो दिन की शादी है 6 गंटे की पैरोल मिली है थोड़ा बताएंगे कोट ने क्या कहा है कोट ने फॉस्ट डे जो शादी की दिन दिये 6 गंटे की दी है नैक्स डे ग्रह प्रवेश के लिए उन्हो चुकी हैं खुली अब हमें सांस ले रही हैं कहीं भी आ जा सकती हैं लेकिन संदी भी को क्यों चुना आपने जो पता नहीं कब बहार आएगा इतने मुकदमें उसको पर चल रहे हैं कि भाई उसके साथ ही अब शादी करना है हम लोगों की ट्यूनिंग अच्छी है और थॉ सपोर्ड के आगे बढ़ना चाहिए और हम एक दूसरी को सपोर्ट करते हैं साथ लेके निकल सकते हैं चीजों से और आगे बढ़ सकते हैं तो मुझे संदीप से बैस्ट कोई लगाने अभी आप हमसे बात करें आपने कहा था कि संदीप अनाम बेवजा एक अभी जोड़ा है जबकि उसका उससे कोई लेना देना नहीं है और पुलिस ने उससे जेल में पूस्ताज भी कि थी तीहार में जाके तो यह जानकारी मिली थी कि उसका इस हत्याकांड में कोई नाम नहीं आया है नहीं पुलिस ने अपना रूटीन इंक्वारी की है और वो उनकी ड्यूट हैं कि सच सामने आएगा और डिपार्टमेंट अच्छे से इंक्वारी कर रहा है और जब वह इंक्वारी कर रहे हैं तो डर जैसी या फिर कोई और चीजों का कोई मतलव ही नहीं मीडिया कुछ भी चापे आप वकालात कर रही हैं पूरी हो गई आपकी आपने कहा था कि पिछले इंटर्विव में की संदीप का केस खुद लड़ेंगी आप जी हां थोड़ा टाइम बाकी है मैंने एक इंटर्विव में भी कहा था कि समय आने पर हम चादी भी करेंगे लीगली हमने साथ फेरे पहले भी लिए हैं लेकिन अब हमारी फामेली और इनके सामने इनके साटिस्वेक्शन इनकी खुशी के लिए लेंगे और लीगली डिपार्टमेंट को भी काफी सारी चीजें लगती थी कि इसा फेक है यह है ऐसा कुछ निए फेक जैसा नहीं है जो है सच यही है तो ठीक है चीजें मतलब आगे बढ़ेंगी शादी के बाद इसी गाओं में इसी घर में रहेंगे जठेडी गाओं के इसी घर में संदीब के क्या कुछ सोचा आगे प्लानी नहीं वो सिक्यूर्टी रीजन से मैं यहां नहीं रह पाऊंगी शादी के बाद शिप्ट करेंगे क और फिर चीजें जिनको हम छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं, उनमें दोबारा गुसना पड़ सकता है, तो ऐसी चीजों को हम दोनों ही अवोइट करेंगे। हम तो पैनिक नहीं है, संदीप भी नहीं है, और जो डिपार्टमेंट है, उजे लगता है वो अपने बैस्ट ऑफिसर्स लगाएगा, और उनसे बैस्ट कोई नहीं हो सकता, नहीं करने देंगे वो लोग कुछ, जहां तक मुझे लगता है, और अगर फिर भी कुछ होना लिख है, तो वो भगवान ने लिखा है और वो हमारा प्राडब्द है, कोई दिक्कत नहीं है, शुक्रिया, तो ये थी अनुरादा चोधरी, लेडी डॉन, मेडम मिंज, जिनकी शादी होने जा रही है, और संदीप जो है, महस कुछ घंटे के लिए अपनी शादी में शिरकत करे उसके बाद वो बापस तिहार जेल चले जाएगा, और अनुरादा चोधरी ने बताया है, कि वो बहुत जल्द वाकालत पूरी करके अपने पती का जो केस है, कानू लड़ाई है, वो खुद लड़ेंगी, कैमर वसंद बिमल के साथ आननती बारी, न्यूज एटिन इंडिय जाठेडी गाउं सोनी पत